Good evening friends, welcome to my YouTube channel. और फ्रेंड्स आज हम करने वाले हैं Himachal Pradesh junior office assistant के लिए क्लास नंबर ट्वेंटी, जिसमें कि हम डिस्कस करने वाले हैं एम एस एक्सेल के ऊपर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स। तो फ्रेंड्स वीडियो को एंड तक जरूर देखें और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए करते हैं वीडियो को शुरू।
तो फ्रेंड्स आज हम करने वाले हैं class number twenty junior office assistant के लिए। तो क्वेश्चन नंबर वन है, which function is not available in the consolidate dialog box. तो फ्रेंड्स कौन सा फंक्शन समेकित संवाद बॉक्स में उपलब्ध नहीं है? तो फ्रेंड्स कौन सा फंक्शन है जो समेकित संवाद बॉक्स में उपलब्ध नहीं है? तो फ्रेंड्स ये है आपका पीएमटी। तो ऑप्शन नंबर वन जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है question number second, which is not the function of edit clear command. तो फ्रेंड्स एडिट क्लियर कमांड का कार्य क्या नहीं है? तो फ्रेंड्स इनमें से कौन सा कार्य जो है वो एडिट क्लियर कमांड का नहीं है? तो फ्रेंड्स ये है आपका डिलीट इल इज. तो फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर थ्री जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। Delete content, delete notes, delete format जो है इसके तीनों जो वो कार्य हैं, बट डिलीट इल इज उसका इसका कार्य नहीं है। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है question number three, Microsoft Excel is a powerful. तो फ्रेंड्स माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल एक शक्तिशाली है। तो फ्रेंड्स क्या है एक? तो फ्रेंड्स ये है एक स्प्रेडशीट पैकेज। तो फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सेकंड जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट है question number four, how do you rearrange the data in ascending and descending order. तो फ्रेंड्स आप आरोही या अवरोही क्रम में डाटा को कैसे पुनर्व्यवस्थित कर सकते हैं? तो फ्रेंड्स किस तरीके से कर सकते हैं आप? तो फ्रेंड्स ये कर सकते हैं आप डाटा एंड शॉर्ट से। तो ऑप्शन नंबर वन जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। तो फ्रेंड्स आज जो हम फिफ्टी क्वेश्चन आंसर्स करने वाले हैं, तो क्लास थोड़ी सी लंबी होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number five, which chart can be created in Excel. तो फ्रेंड्स एक्सेल में कौन कौन से चार्ट बनाए जा सकते हैं? तो फ्रेंड्स एक्सेल में जो है वो एरिया भी बनाया जा सकता है, लाइन भी बनाया जा सकता है एंड पाई भी बनाया जा सकता है। तो ऑल ऑफ the above जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number six, how do you display current date and time in M S Excel. तो फ्रेंड्स आप एम एस एक्सेल में वर्तमान दिनांक और समय कैसे प्रदर्शित करते हैं? तो friends date and time represent करने के लिए एम एस एक्सेल में कौन सा ऑप्शन यूज़ होगा? तो फ्रेंड्स ये होगा आपका ऑप्शन नंबर थ्री। तो ऑप्शन नंबर थ्री जो इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seven, how do you display current date only in M S Excel. तो फ्रेंड्स आप केवल एम एस एक्सेल में करंट डेट कैसे प्रदर्शित करते हैं? तो फ्रेंड्स कैसे प्रदर्शित कर सकते हैं आप करंट डेट को एम एस एक्सेल में? तो फ्रेंड्स ये कर सकते हैं हम ऑप्शन नंबर सेकंड। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो इसका बिल्कुल सही आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट। तो friends how do you wrap the text in a cell? आप सेल में पार्ट को कैसे लपेटते हैं? तो फ्रेंड्स किस तरीके से जो वो आप रैप द टेक्स्ट कर सकते हैं सेल में? तो फ्रेंड्स ये कर सकते हैं आप फॉर्मेट सेल एंड अलाइनमेंट की मदद से। तो फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर फोर जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number nine, what does COUNTA function do? तो फ्रेंड्स कॉन्टा फंक्शन क्या करता है? तो फ्रेंड्स कॉन्टा फंक्शन क्या करता है? तो फ्रेंड्स ये करता है आपका काउंट नॉन इम्पैटी सेल। तो फ्रेंड्स ये नॉन इम्पैटी सेल को काउंट करने का काम करता है। तो ऑप्शन नंबर फोर जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है question number ten, what is the shortcut key to highlight the entire column? पूरे कॉलम को हाईलाइट करने के लिए कौन सी शॉर्टकट की का प्रयोग किया जाता है? तो फ्रेंड्स पूरे कॉलम को जो हाईलाइट करने के लिए शॉर्टकट की प्रयोग होती है तो फ्रेंड्स वो है आपकी कंट्रोल प्लस स्पेस बार। तो ऑप्शन नंबर फोर जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eleven, in the formula which symbol specify the fixed column और रो? सूत्र में कौन सा प्रतीक निर्दिष्ट स्तंभ या पंक्तियों को निर्दिष्ट करता है? तो फ्रेंड्स कौन सा ऑप्शन जो है इसमें यूज होगा? तो फ्रेंड्स ये होगा आपका A dot F. Option number one जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twelve, Excel Excel display the current cell address in. तो फ्रेंड्स एक्सेल में वर्तमान सेल क्या प्रदर्शित करता है? तो फ्रेंड्स ये प्रदर्शित करता है आपका नेम बॉक्स। तो ऑप्शन नंबर थ्री जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirteen, what is the correct way to refer the cell at on sheet from the sheet? Sheet से शीट पर सेल आईडी को संदर्भित करने के लिए कौन सा सही तरीका है? तो फ्रेंड्स इनमें से कौन सा जो है वो सही तरीका है? तो फ्रेंड्स ये है आपका option number one sheet three I A ten. तो ऑप्शन नंबर वन जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। तो फ्रेंड्स आज मैं थोड़े से क्वेश्चन जल्दी जल्दी में करवाऊंगा कि वीडियो जो वो ज़्यादा लंबी ना हो जाए। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है question number fourteen, which language is use to create macros in Excel? Excel में मैक्रोज बनाने के लिए किस भाषा का उपयोग किया जा सकता है? तो फ्रेंड्स एक्सेल में मैक्रोज बनाने के लिए हम विजुअल बेसिक फोर का उपयोग करते हैं। तो ऑप्शन नंबर वन जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। तो friends which of the following is not a term of M S Excel? तो फ्रेंड्स निम्नलिखित में से कौन एम एस एक्सेल का शब्द नहीं है? तो फ्रेंड्स इनमें से कौन सा जो एम एस एक्सेल का शब्द नहीं है? तो friends cell, row and column जो है वो एम एस एक्सेल के शब्द हैं, बट डॉक्यूमेंट जो है वो एम एस एक्सेल का शब्द नहीं है। तो ऑप्शन नंबर फोर जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seventeen, how many worksheet can we workbook have? Workbook में कितनी वर्कशीट हो सकती हैं? तो फ्रेंड्स वर्कबुक में तीन वर्कबुक में तीन, eight and two fifty five. Friends ये तीनों जो है वो बिल्कुल सही आंसर है। ऑल ऑफ द अबव जो है इसका सही आंसर होगा। इन तीनों में से कोई भी जो है वो आपकी वर्कशीट हो सकती है वर्कबुक में। तो ऑप्शन नंबर फोर जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एटीन। तो friends which would you choose to create a bar diagram. तो फ्रेंड्स बार डायग्राम बनाने के लिए कौन सा विकल्प चुनेंगे? तो फ्रेंड्स बार डायग्राम बनाने के लिए हम कौन सा विकल्प चुनेंगे? तो फ्रेंड्स ये चुनेंगे हम insert and chart. Option number second जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number nineteen, which setting you must modify to print a worksheet using letter head. तो फ्रेंड्स लेटर हेड का उपयोग करते हुए आपको कौन सी सेटिंग को संबोधित करना चाहिए? तो फ्रेंड्स कौन सी सेटिंग को संबोधित करना चाहिए लेटर हेड का प्रयोग करते हुए? तो फ्रेंड्स ये करते हैं हम मार्जिन का। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका question number twenty, but do you sell the chart that shows the proper proportion of how one more data element related to another data element. तो फ्रेंड्स आप उस चार्ट को क्या कहते हैं जो एक या एक से अधिक डाटा तत्वों के दूसरे डाटा तत्व से संबंधित होने के अनुपात को दर्शाता है? तो फ्रेंड्स कौन सा ऑप्शन इसमें सही होगा? तो फ्रेंड्स ये होगा आपका pie chart. Option number three जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty one, the spelling dialog box can be involved by choosing spelling from menu. वर्तनी संवाद बॉक्स मेनू से वर्तनी चुनकर शामिल किया जा सकता है। तो फ्रेंड्स क्या चुन के शामिल किया जा सकता है? तो फ्रेंड्स ये होगा आपका टूल्स। ऑप्शन नंबर थ्री जो इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twelve twenty two, which key do you press to check spelling. तो फ्रेंड्स स्पेलिंग चेक करने के लिए इनमें से कौन सी कुंजी जो है वो हम प्रेस कर सकते हैं? तो फ्रेंड्स हम कौन सी कुंजी प्रेस कर सकते हैं स्पेलिंग चेक करने के लिए? तो फ्रेंड्स ये होगी आपकी F seven. Option number three जो इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty three, to record a sequence of key stroke and mouse action to play back later we use. तो फ्रेंड्स बाद में हम उपयोग करने के लिए की स्ट्रोक और माउस क्रियाओं का क्रम रिकॉर्ड करने के लिए, तो फ्रेंड्स कौन सा ऑप्शन जो इसमें यूज़ करेंगे? तो फ्रेंड्स ये होगा आपका मैक्रो रिकॉर्डर। तो फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर फोर जो इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। और फ्रेंड्स नेक्स्ट क्लास जो है वो मैं आपकी सारी एब्रीवेशन पे करवाने वाला हूँ। तो अगली क्लास जो होगी आपकी मोस्टली मैं वन ट्वेंटी तक जो आपको एब्रीवेशन करवा दूंगा, तो आप वो क्लास ज़रूर देखिएगा। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, we can save and protect the workbook by. तो फ्रेंड्स हम कार्य पुस्तिका को सहेज और संरक्षित कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स किसकी मदद मदद से जो प्रोटेक्ट एंड प्रोटेक्ट कर सकते हैं? तो फ्रेंड्स ये कर सकते हैं हम राइट रिजर्वेशन पासवर्ड से, प्रोटेक्शन पासवर्ड से या रीड ओनली रिकमेंडेड से। तो friends any of the above जो इसमें सही आंसर होगा। ऑप्शन नंबर फोर जो इसका बिल्कुल सही आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 25, the first cell in Excel worksheet is labelled by. तो फ्रेंड्स एक्सेल वर्कशीट में पहली सेल के रूप में लेबल किया जाता है। तो फ्रेंड्स किस, अ, क्या, किस तरीके से जो उसको लेबल किया जाता है? तो फ्रेंड्स ये किया जाता है आपका ए वन से। तो ऑप्शन नंबर वन जो है, सेकंड जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 26, what happen when dollar sign are entered in a cell address. तो फ्रेंड्स जब सेल, अ, संकेत में डॉलर के संकेत दर्ज किए जाते हैं तो क्या होता है? तो फ्रेंड्स जब भी हम डॉलर साइन को एंटर करते हैं तो, अ, क्या होता है इसमें? तो फ्रेंड्स ये होता है आपका enter absolute L I address is created. तो फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर वन जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 27, what are the tabs that appear at the bottom of each work card. तो फ्रेंड्स प्रत्येक पुस्तक, अ, कार्य पुस्तिका के नीचे दिखाई देने वाली टैब को क्या कहा जाता है? तो फ्रेंड्स प्रत्येक कार्य पुस्तिका के नीचे दिखाई देने वाली टैब को हम क्या कहते हैं? तो फ्रेंड्स ये कहते हैं हम शीट टैब। तो ऑप्शन नंबर 4 जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 28, what is represented by the small black square in the lower right corner of the active cell our range. तो फ्रेंड्स एक सक्रिय सेल या रेंज के निचले दाएँ कोने में छोटे कार्य वर्ग द्वारा क्या दर्शाया गया है? तो फ्रेंड्स क्या दर्शाया गया है? तो फ्रेंड्स ये दिखाया गया है कि आपका फिल हैंडल। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है in Excel a data series is defined as what. तो फ्रेंड्स एक्सेल में एक डाटा श्रृंखला को किस रूप में परिभाषित किया जा सकता है? तो फ्रेंड्स किस रूप में परिभाषित किया जा सकता है एक एक्सेल डाटा को? तो फ्रेंड्स ये कर सकते हैं हम एक कलेक्शन ऑफ रिलेटेड डाटा। तो ऑप्शन नंबर 3 जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 30, in Excel the fill colour button on the formatting tool bar is used for what. Excel में फॉर्मेटिंग टूल बार पर रंग भरने बटे, बटन का उपयोग किया जा सकता है। तो फ्रेंड्स कौन सा बटन का उपयोग किया जा सकता है? तो फ्रेंड्स ये किया जा सकता है आपका to add shading our colour to range, cell range. तो ऑप्शन नंबर 4 जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 31, in help menu of Excel which of the following tab are found. Excel की सहायता मेनू में निम्न में से कौन सा टैब पाया जा सकता है? तो फ्रेंड्स इनमें से कौन सा टैब पाया जा सकता है? तो फ्रेंड्स इसमें से content tab, answer wizard tab and index tab, ये तीनों जो वो पाए जा सकते हैं। तो ऑल ऑफ द अबव जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 32, तो friends A is a grid with levelled column and row. तो फ्रेंड्स एक डैश इज ए स्तंभ जिसमें स्तंभ और पंक्तियाँ होती हैं। तो फ्रेंड्स वो क्या होता है? तो फ्रेंड्स ये होता है आपका वर्कशीट। ऑप्शन नंबर सेकंड जो इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty three, the active cell. तो फ्रेंड्स सक्रिय सेल क्या है? तो फ्रेंड्स सक्रिय सेल क्या है? तो फ्रेंड्स ये है is defined by a word border around the cell and receive the data the user enter. तो friends option number A and B जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होंगे। तो ऑप्शन नंबर फोर जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty four, which function is use to calculate depreciation rates of return, future value and loan payment amounts. तो फ्रेंड्स किस फंक्शन का उपयोग मूल्यह्रास, वापसी की दरों, भविष्य के मूल्यों और ऋण भुगतान राशि की गणना के लिए किया जाता है? तो फ्रेंड्स कौन सा आ, कौन से फंक्शन का उपयोग होता है इसमें? तो फ्रेंड्स ये होता है आपका फाइनेंशियल का। तो ऑप्शन नंबर फोर जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर। तो friends B seven and B nine indicates. तो friends B seven and B nine क्या इंडिकेट करते हैं? तो फ्रेंड्स ये इंडिकेट करते हैं आपका cell B seven through the B nine. तो फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सेकंड जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty five, the cancel and enter button appear in the. तो फ्रेंड्स रद्द करें और बटन दर्ज करें, ये कि, किस में प्रयोग होता है? तो फ्रेंड्स ये किसमें जो आपका ऑप्शन होता है? तो फ्रेंड्स ये होता है आपका फॉर्मूला बार में। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो है उसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty six, M S Excel can be use to automate. तो फ्रेंड्स एम एस एक्सेल का उपयोग स्वचालित करने के लिए किया जा सकता है। तो फ्रेंड्स क्या स्वचालित करने के लिए किया जा सकता है? तो फ्रेंड्स ये स्वचालित करने के लिए किया जा सकता है financial statement, business forecasting, transaction register, inventory control, accounts receivable receivable, account payable. तो फ्रेंड्स ये तीनों जो है इसके सही आंसर होंगे। तो एनी ऑफ the above जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। ऑप्शन नंबर फोर जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा।
Question number thirty seven, not and or and X O R are. तो फ्रेंड्स नहीं और या एक्स ओ आर क्या है? तो फ्रेंड्स ये है एक लॉजिकल ऑपरेटर। तो ऑप्शन नंबर वन जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty eight, in a report you need to show the monthly rainfall in Nepal, the best way to do this in to insert a. तो फ्रेंड्स एक रिपोर्ट में आप नेपाल में मासिक वर्षा दिखाने की आवश्यकता है, ऐसा करने का सबसे अच्छा तरीका एक सम्मिलित करना है। तो फ्रेंड्स कौन सा ऑप्शन जो इसका सही होगा? तो फ्रेंड्स ये होगा आपका चार्ट शोइंग रेनफॉल अमाउंट। तो फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर थ्री जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 39, you want to record experiment information and create a chart that show the rate of crystal growth over a period of time. The best application to use would be. तो फ्रेंड्स आप प्रयोग की जानकारी रिकॉर्ड करना चाहते हैं और एक चार्ट बनाना चाहते हैं जो समय की अवधि में क्रिस्टल विकास की दर को दर्शाता रहे, तो उपयोग करने के लिए सबसे अच्छा अनुप्रयोग होगा। तो फ्रेंड्स कौन सा जो है वो सबसे अच्छा अनुप्रयोग होगा? तो फ्रेंड्स ये होगा आपका स्प्रेडशीट। स्प्रेडशीट के जरिए हम इसकी पूरी डिटेल जो है इसको बता सकते हैं। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 40, you are editing an worksheet that you had previously saved. If you want to save the edit sheet without losing the original one without command should you use. तो फ्रेंड्स आप एक संपादित, आप एक वर्कशीट संपादित कर रहे हैं जिसमें आप पहले सहेजा है, यदि आप मूल पत्रक को खोए बिना संपादित शीट को सहेजना चाहते हैं तो आपको किस कमांड का उपयोग करना चाहिए? तो फ्रेंड्स इसमें कौन सी कमांड जो वो आप यूज़ कर सकते हैं? तो फ्रेंड्स ये होगी आपकी सेव एज कमांड। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। Question number 41, if you want to have a blank line after the title in a worksheet what is the best things for you do it. तो फ्रेंड्स यदि आप एक वर्कशीट में शीर्षक के बाद एक रिक्त रेखा रखना चाहते हैं तो आपके लिए सबसे अच्छी बात क्या होगी? तो फ्रेंड्स किसकी मदद से जो आप एक रेखा रख सकते हैं, शीर्षक रेखा, तो फ्रेंड्स ये होगा आपका इंसर्ट ए रो। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है, in order to arrange the country from those with the highest population to those with the lowest you need to sort on the population field in. तो फ्रेंड्स उच्चतम आबादी वाले देशों को सबसे कम आबादी वाले देशों की व्यवस्था में रखने के लिए आप जनसंख्या के क्षेत्र में कौन सा जो है वो ऑप्शन यूज़ करेंगे? तो फ्रेंड्स ये होगा आपका डिसेंडिंग ऑर्डर। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 43, in order to perform a calculation in a spreadsheet you need to use a. तो फ्रेंड्स स्प्रेडशीट में गणना करने के लिए आपको एक का उपयोग करने की आवश्यकता है। तो फ्रेंड्स कौन किसका उपयोग करेंगे आप? तो फ्रेंड्स ये होगा आपका फॉर्मूला। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 44, the box on the chart that contain the name of each individual record is called the. Chart पर बॉक्स जिसमें प्रत्येक इंडिविजुअल रिकॉर्ड का नाम है, तो फ्रेंड्स वो क्या कहलाता है? तो फ्रेंड्स ये कहलाता है आपका लीगेंड। ऑप्शन नंबर 4 जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। Question number 45, if you want all the white cats grouped together in the database you need to sort by. यदि आप डेटाबेस में सभी सफ़ेद बिल्लियों को एक साथ समूहित करना चाहते हैं तो आपको कौन सा क्रमबद्ध करना होगा? तो फ्रेंड्स किसे जो आपको क्रमबद्ध करना होगा, तो फ्रेंड्स ये करना होगा आपको pet type and then call hour. तो फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सेकंड जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है Question number 46, you accidentally erased a record in the sheet but command can be use to restore it immediately. आपने गलती से शीट में रिक-, एक रिकॉर्ड मिटा दिया है तो इसे तुरंत बहाल करने के लिए किस कमांड का उपयोग किया जा सकता है? तो फ्रेंड्स कौन सी कमांड यूज़ करेंगे आप? तो फ्रेंड्स ये होगा आपका अंडो। ऑप्शन नंबर 3 जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 48, hyperlinks can be. तो फ्रेंड्स हाइपरलिंक हो सकता है। तो फ्रेंड्स हाइपरलिंक क्या हो सकता है? तो फ्रेंड्स एक टेक्स्ट भी हो सकता है, ड्राइंग ऑब्जेक्ट भी हो सकता है या पिक्चर भी हो सकती है। तो ऑप्शन नंबर 4 जो इसका बिल्कुल सही आंसर होगा, all of the above. Next question है question number 49, to activate the previous cell in a pre selected range press. तो फ्रेंड्स पूर्व चयनित श्रेणी में पिछले सेल को सक्रिय करने के लिए दबाएँ। तो फ्रेंड्स कौन सी की दबानी होगी आपको पिछले सेल को सक्रिय करने के लिए? तो फ्रेंड्स ये होगी आपकी in none of the these. तो फ्रेंड्स इनमें से आप कोई भी कीज जो है वो नहीं दबा सकते। तो ऑप्शन नंबर 5 जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 50, which button do you click to add a series of number. संख्याओं की एक श्रृंखला को जोड़ने के लिए आप किस बटन का, अ, किस बटन का उपयोग करेंगे? फ्रेंड्स कौन सा बटन आप उपयोग करेंगे? तो फ्रेंड्स ये होगा आपका the auto sum and button का। तो फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर 1 जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। तो फ्रेंड्स ये था आज का महत्वपूर्ण सेशन। आई होप आपको पसंद आया होगा। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और वीडियो को शेयर करें। और फ्रेंड्स इस सेशन की पीडीएफ के लिए मुझे मेरे टेलीग्राम ग्रुप जी के वाई दिनेश पे ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे आपको इसकी पीडीएफ दे दूंगा। तो फ्रेंड्स आज के सेशन के लिए थैंक यू।